आज शुरू करने हैं एक छोटी जी स्टोरी को स्टोरी एक चीटी दी है गिये और एक चीटी दी स्टोरी दी जिक्र बहुत बड़े इंडिया दे पोएट ने उना ने अपनी एक पोएम चेकीता है जो उना दना आ हरी वंश्राय बचन जी श्री अमताब बच्चन जी दे फादर उना दे लिखी हो यह कविता दी लाइन है गिये कि लहरों से डर कर नोका पार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती की यह कोशिश किस तरह तुसी करनी है आज ओधी ही जिक्र है सबस्क्राइब कर दोस्तों सुखमनी इमिग्रेशन सर्वेसेज तों मैं सत्मिंदर पाठिया थोड़ाइस वीडियो स्वागत करना मैं Regulated and Licensed Canadian Immigration Consultant आज जी दा वीडियो बहुत ही स्पेशल है क्योंकि एदे वास्ते बहुत सारिया रिक्वेस्ट है की वीडियो है की डिटेल है मैं सारा कुछ तोड़ना शेयर करना उस तो पहला रिक्वेस्ट है जे चैनल तोसी हूं तक सबस्क्राइब नहीं कीता तो प्लीज चैनल जरूर सबस्क्राइब कर देओ क्योंकि एस चैनल ते असी बहुत सारिया Canadian Immigration दिया न्यूस, अपडेट्स, टिप्स, ट्रिक्स तोड़ना शेयर करने है जे वीडियो पसांद आए प्लीज लाइक करो शेयर करो अपने फ्रेंड्स और फैमिलीज नहां तांकि उनन दा भी बेनिफिट हो सके बैल आइकन दो जरूर दबा देओ तांकि उसे वकट एवीडियो पहुंच जाए तो अटे तक ज़्यादा सी अप्लोड करने है बिना हो और देर कीतिया हो यह शुरू करने है आज दा वीडियो जो की है गया है विस्टर वीजा रिफ्यूज हो गया है की करना है विस्टर वीजा रिफ्यूज वट तुडु तुद तो तुद तुद थये का लगा अच? मेरे कुछ वीडियो सी पहले थी तुद नहीं देखे तो ज़ुरूड देखो और बडा प्यार लोगा ना मिलेया हुआ हो ना वीडियो से होते है मैं वीडियो से विच जिक्र कीता है गाया जिभे की visitor visa to work permit किस तरा converted एक, उधी बारे गाल कीती सी visitor visa है कि किस तरा मिल दा है, उधी गाल कीती सी और visitor visa refusal क्यों हो जाना है गाल दस मेन कारण इदी गाल कीती सी उन visitor visa भी समझ आ गया refusal ले कारण भी समझ आ गये प्रॉलम होते आ रही है जेना लोगां अदे रिफ्यूजल हो जानदेने ओकेंने ने उन्हे तप तृक्का भी दसो और सौल किस तना गया वीडियो तृक्ट हो पसे ह्लाहिए को जे तोड़ा रिफ्यूजल हो गया है ते उन्हें सौल किस तरा करना है तो ओदे बारेज आज दी वीडियो ज़का लहकी है तो आज दा वीडियो जड़ा है उस तो पहला मैं तो नो कुछ स्टेटस्टिक्स दिखाना चाहना और इस स्टेटस्टिक्स टेडिया ने IRCC दिया ने गौवर्मेंट दिया स्टेटस्टिक्स ने तो मैं गौवर्मेंट दिया स्टेटस्टिक्स ही थोड़े सामने ले आ रहे हैं मैं भी पढ़न जो थोड़िया क्योंकि स्नाप्शॉट लिगता है तो थोड़ा मुश्किल हो जड़ा रीड करना तो एक गौवर्मेंट दिया स्टेटस्टिक्स है ये 2019 निया स्टेटेस्टेक्स ने, अगर 2019 निया स्टेटेस्टेक्स तुसी देखोगे, ते करीब 7 लख लोगा दे वीजा रिफ्यूज होये, 7 लख, ये वर्ल्ड ओपर country by country दी स्टेटेस्टेक्स से, एस country जो किने लोगा ने अप्लाई किता सी, किने लोगा दा अप्रूब होया, किने दा रिफ्यूज होया, की परसंटेज है, एक एक country by country सारा डेटा IRCC ने अपनी वेबसाइट दे दित्ता होया है, सो एक country by country दा स्टेटेस्टेक्स है गियाने, अगर overall देख्या जाये ते overall 2019 देविच, एप्रूबल रेट जड़ा सी, वो चोंट परसंट सी, 64%, यानि कि 100 पिछे चोंट लोगा नोई वीजा मिलता सी, ते जड़े करीब-करीब 40 परसंट लोग समय लोग एड़े ऐस तरीके देख्या जाननुई जण वीजा नहीं मिलता सी. सो अधी स्टेस्टिक्स 2019 दीया सी हुन 2002 दीया स्टेस्टिक्स टेडिया सी, औभी मैं तो आटे सामने लेके आया, 2002 दीया स्टेस्टिक्स टेडिया है गियाने, ओभी एस तभी किना है ओदे विच भी ऑप्रूबल रेट 65 प पबलिश नहीं होया, इकी बाइदा ते बाइदा ते ऑफकोर साल ही यह खतब ही होया, इकी दा डेटा अजी पबलिश नहीं होया, वी तक दा डेटा डेटा पबलिश होया, वोदे चो तो सी देख सकते हो, कि एक परसंटेज जड़ी है, 70%, 64%, 66%, यह ते डेटा जड़ा है गया है, पूरा IRC SQL अबेलेबल है, तो इनना ज़्यादा रिफ्यूजल है गया है, और प्रॉलम है कि रिफ्यूजल साओध इशन कंट्रीज और अफ्रीकन कंट्रीज दे बहुत हाई है, बहुत हाई है, साओध इशन कंट्रीज, जिदर बिच अफ्रीकन कंट्रीज वन पता ही है, और साओध इशन कंट्रीज जी गाल करिए, खासकर इंडिया, पाकिस्तान, श्री लंका, बंगला देश, नेपाल, चाइना, और आलमोस्स सारा गल्फ, चाए दुबाई होवे, ख़दार होवे, कोई भी एरिया होवे, यह काफी हाई रिफ्यूजर रेट्स ते चल्दा है, तो यह थे हो गिया स्टैस्टिक्स, हुन जदो तोड़ा वीजा हो गया रिफ्यूज, यह सिर्फ विस्टर वीजा दी गाल गो रही है, यह थे बाक्की चीजां शामिल ने, यह थे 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 थोड़े टाइम बास दे आंदे हो, और शामिल ने है दिविच, ओधी काल कार रहे हैं, कोई होर केस दी में काल नहीं कार रहे हैं, और वस्टे ओप्शन स्पोर ने, सिर्फ विस्टर वीजा दी रिफ्यूज होंदा है, चाहे थोड़े कोल उस तो बाद, थोड़े कोल जिड़ा है कहा है, क्वेशन है कि तुसी अपील कर सकते हो, यह था आंसर एक कोई है, अपील नहीं कर सकते है, यह थे वड़ी-वड़ी प्राउलम खड़ी हो जाती है, अपील नहीं कर सकते है, नहीं ते उन जो कोई प्राउलम पर्मेट टोड़ाने थोड़ने थोड़ाने गया स्ट्राइबच्ग में इस तरह Marvin transfer צेर वीजा स्टडी वीजा स्टडी पर्मेट टोड़ानay 15 धूटाना थोड़ान गानऊ ऊड़ा जालदा या गया जड़ा एक एंड्र वoyu क्रपक्र टी है गया सो तुसी विस्टर वीजा रिफ्यूज हो गया, तुसी आप्शन कीने थाट लो, कार की सकते हो, सो सब तो पहली गाल ही है जी, पुल लो, कुछ नहीं हो सकता, सो एथे पोएम ज़रूर याद रखना कि कोशश करने वालों की कभी हार नहीं होती, सो जे ठीक टांगना तुसी क कोशिश करोगे, ते हार नहीं होएगी, ते थानु वीजा जरूर मिलेगा, ते जे तुसी वो कोशिश नहीं करना जांदे तो पुल लो, कोई गाल नहीं, किसे वोर्जला चले जाओ, फिर कैनड़ा दा तुसी पुल लो, थोड़ा रिफ्यूज हो गया ते, एक आप्शन थ पौड़कोण अवेलिबल ने, जो इक करके, फॉरुडेट टे दे, फॉरुडेट टे जोजकि की इवेड़ा तन्स अ, जो जुडियकर रिव्यू धिकल कर लीकल नहीं हो, शुडिशर रिव्यू की ह। है। जिड़ा की कोट में चुंदा है गाए कोट इस तुसी जाओगे कोट इस तुसी लॉयर दे थू तुसी कोट को जाओगे ओथे तुसी कोगे ते ओथे ओचेक करनगे कि हाँ जिड़ा डिसीजन दित्ता गया सी वीजा आफिसर दी तरफों की ओर रीजनेबल सी, की ओर फेर सी ओर चेक करने कोट इस ते हलाद की ने चाहे ओँ इंडिया होगे या कोई भी ओर कंट्री होगे चाहे कैनड़ा है क्यों ना होगे कोट ओवर बर्डन ने बहुत बहुत टाइम लाग रहा है सु कोट जा सकते हो तुसी याद रखो बहुत लेंधी प्रॉसस है और बहुत महिंगा प्रॉसस है बहुत ही expensive प्रॉसस है उस तो बाद पैसा भी अना खर्च लिता टाइम भी अना लिता बहुत लो है के ने बहुत लो चांसे ने जो ए जुडिशल रिव्यू दी कहनी है इसने बावजों तुसी करना चाहते हो, you can do that, mostly सोच और निन्यान में लोग नहीं करते हैं, right, so ए जुडिशल डिवीव दिगा लेकों, जोड़ी अगली ऑप्शन साड़कुल बच दिये, वह रिप्लाई, So, reapply, तुसी कर सकते हो, जी हाँ, तुसी कर सकते हो, reapply कर सकते हो, या उस व回去 नहीं कर सकते हैं, जे त्होड़े decision letter लिखिया होए, की YOO CANNOT reapply, clear लिखिया होएगा कि तुसी reapply नहीं कर सकते हैं, in that case तुसी reapply नहीं कर सकते, otherwise तुसी reapply कर सकते होs, So, कुछ ही grounds ऐसी आने, जिमें inadmissibility है, अगर inadmissibility हो रही है, security reasons करके, human rights violation कोई किते हुए हैं, कोई criminality है, कोई medical inadmissibility है की है, या misrepresentation है, तुसी गल्द काज़ सम्मिट कराए ने, या थोड़े अगों, एजेंट ने अपनी मर्जी ना लिए कोई होर काज़ फर्जी document सम्मिट कराते ने, ओधा कुछ नहीं जा रहे हैं, थोड़ा जा रहे हैं, थोड़ा जा रहे हैं, थोड़े ते misrepresentation होगी, तुसी कदी अपलाई या फिर inadmissibility दे वास्ते तौनों हो सकता है, TRP लेना पवे, टेंपरेरी जड़ा permit होंदा है, ओ तौनों लेना पवे, ओभी एक option होंदियेगी है, सो मैं औस डिरेक्शन चुना जाके, तौनों है सिर्फ दसना चाना कि तुसी apply, reapply कर सकते हो, provided कि कोई ऐसी condition ना होगे, सो त करन्दा, finance थोड़े वीक सी, थोड़े कुल तुसी overstay कर सकते सी, तो उना नॉर्मल केसिस दे मिच, यह थे financial issues है, यह थोड़े कुल प्रॉपर रीजन नहीं है, यह वीजा आफिसर में लगदा है, तुसी overstay करोगे यह ते रुक जाओगे, ता ओस केसिस दे मिच, उना उना रीआप्लाई कर सकते हो, ँन रीआप्लाई ककरना किस तरह है, एक अपने आपको सवाल है, कि रीआप्लाई करना है, तो रिफ्यूज होगी यह अप्लिकेशन, राइट, रीइप्लाई करना है, उन एक बड़ा जबरदस्त केस देखे ने, कि हुंदा कि यह कि स्टड़ी पा पहले रिफ्यूजल आया सी, तुसी कारण देख्या नहीं, जिड़ा थोड़े को रिफ्यूजल लेटर आंदा है, वो computer generated होनदा है, वो computer generated है, उदे ते सिर्फ section लिख्या होनदा है, 179 या कोई भी section जो भी section लिख्या होया है, उनने वो section दस्या होया है, detail नहीं दस्या होई, वो उसते बावजुद एजेंट आप पही reapply कर देंगें, बट वो कलते, reapply करोगे, अगर तुसी दुबारा reapply करोगे, बिना जानेया की कारण की सी, सिर्फ थोनु की होएगा, थोनु पेएगी cost, cost, time, time लगेगा, cost वदेगी, और mostly एयो होएगा के refusal, ते उत्ते एक होर refusal आ जे और औरेड़ी IRCC overburdened है, तुसी चुक के दुबारा फेर फाइल पा दे होगे, ते होरा लोगा आजा जड़े जैनुवन चीजा ने ओभी, डिले होजा दियाने तो अड़ी फाइल नो डील करने ज़े, तो ए इंपोर्टन चीज़े, फिर तुसी सोच दो करिये की, what should we do करिये की, सो करना है कि तुसी जदो थोड़ा रिफ्यूजर आ गया, थोड़े कोल एक एक्ट हुंदा है गया, एक प्रुविजन ने लोगा दे अंदर जिन्नों असी कहने है, Access to Information Act and Privacy, ATIP, जड़ा एक प्रुविजन ने वोदे अंदर तुसी अपनी इंफोर्मेशन मांग सखते हो, गॉर्मेंट करो, सो तुसी एन्फोर्मेशन अपनी थोड़ी फाले की होया सी, तुसी मांग सकते हो, उन्नो zwischen question है कि हर कोई बंदा मांग सकता है, सो जड़ी ATIP रिक्वेस्ट है, हर कोई बंदा नहीं कर सकता, या हो Canadian citizens कर सकता है, या हो PR card holder कर सकता है, या हो जड केटेगरी दे लोग ने Canadian citizen, PR card order, लोग जड़े Canada चो मजूद ने, चाहे हो foreign national लेकिन Canada चो मजूद ने, या फिर corporations जड़ियां Canada चाहे हैं, यह लोग जड़े ने ए रिक्वेस्ट कर सकते हैं, उन ए ती होगया ATIP, ATIP जड़ा है उन प्रोवत broad है, बड़े सारे departments ने, बड़े स रिक्वेस्ट करनी है, तो जदो तुसी रिक्वेस्ट कर दे हो, थोनू मंगना की है, और अपल मंगने ने GCMS records, so GCMS records जड़े ने, ओ की होंदेने, so GCMS records होंदेने, global acronym है, again, GCMS record, global case management system, global case management system के लानदा है GCMS record, so GCMS record जड़े ने, ओ होंदेने, क्योंकि सारा चीज़ computerized है, तो ज file computer ते देखते ने, थोड़ी file पड़ी, ओदे वेचे जड़िया चीज़ा हो, note-down कर देने, कि एथे कमी है, एह गलती है, एह कमी है, से ओ चीज़ा हो, notes पनाबना के फाइल दे विच पाई जान देने, information पूरी detail है, एकी column चेक होंदा है, एकी column चेक होंतो बात, एकी column देना नालना, notes okay, okay, नहीं ठीक, एथे कमी है, एथे कमी है, एथे कमी है, add detail चाहिए, add detail मिसिंग है, वो सारे notes नालना पाई जान देने, so GCMS notes जड़ेने, थोड़ी पूरी information store कर देने, थोड़ी visa होते, immigration file होते, एह पूरी information store होंती है, एथे भी लोगानों बड़ा confusion है, कई बारी म समनें दे कोशिश कर, एक CAPUS जड़ा है, क्योंकि प्रॉलम होई होई है, अद्धी अधूरी जानकारी है, वो एक बहुत बड़ा एक प्रॉलम दा कारन है, CAPUS notes जड़ेने, actually पुराना सिस्टम सी, तो पुराना सिस्टम की सी, CAPUS भी acronym है, CAPUS ना मतलब एक computer assisted immigration processing system, एह पहले दा स सिस्टम सी, तो जड़ार नो दास्ते करीब अना दा सिस्टम होया करता सी, चेंज हो गया है, हुना इस सिस्टम नहीं है, यह लोग यूज नहीं कर दे, ओल्ड सिस्टम सी, सो इस करके कई लोग अजवीनु के CAPUS notes से साहना लगी कह दन देनें, लेकिन वो ठीक नहीं है, असी GCMS सानून, रेकर्ड या GCMS notes चाहिए देने, तो यह हुई GCMS और कैपस्थी काल, हुन स्वाल है कि टाइम किलना लगता है, टाइम जड़ा है गाजी, रफली फोर तू एट वीक्स लाग जान देने, और अज़े से साब ना, आज़े साब ना, आट लगने कोई बड़ी जान देने, तो करीब करीब डेर तो दो मीनना टाइम लग जानदा है, अगर तुसी GCMS notes अप्लाई करते होते हैं, तो हुन आगे जी, जदो तबर को GCMS notes आ गए करना किए, सो GCMS notes आ गए, एक्तिया notes जड़ी हुन देनने, एको छोटे मोटी notes हा मतलब है, पुरा चंगा अच्छा कासा, चाली पिन्या पेज़े जाना, document होदा है, email आग दी है, क्योंकि electronically submit है, वैसे तुसी उन्जी भी कर सकते हो, preferable method जड़ा है, electronically submit करना है, चाली पिन्या पेज़े जाना document है गया है, सो ओ document जड़ा है, वीजा आफिसर ने सारे reasons, सारे details लिखिया हो याने, तुसी उन्हों पढ़ना है, अगर इन्हों तुसी एक graphical font देखना चाहो ते बड़े अराम ना तुसी इन्हों समझ सकते हो, सब तो पहला की करना है, GCMS जड़े GCMS notes ने या GCMS record उन्हों और करना है, नमबर एक, उस तो बाद जड़ो उसी order कारता, time लगेगा, मैं तो अल्रड़ी कह चुका हमा, कि minimum पांच तो आठ हफ़ते लाक लेने, डेड़ तो दो मीना लाग रहे है, वो जड़ो थोड़कोल record आगे, वो records थोड़कोल पहुच गए, उन्हों तुसी understand करना है, पढ़ना है, समझना है, उन्हों रेकोड्स तुसी बंगवा भी लिते, आवी गे, तुसी पढ़ भी लिते, पढ़न तो बाद जड़ी बिमारी है, उता इलाज करना है, उता ता जड़ो तुसी reapply करोगे, I can tell you, ता थोड़े वीजा चाब कोई इशू नहीं आएगा, ता तो नहों 100% वीजा मिलगा, एक प्रोसेस है, अगर तुसी प्रोसेस फॉलो करोगे, कोई प्रोल्म नहीं, जे उत्तो डुती से दुबारा दुबारा अप्लाई करी जाओगे, रिएप्लाई करी जाओगे, उधा कोच प्यादा नहीं, थोड़ा केस होर वीज ता भीजा जाएगा, तो कोई भी होर तुसी अदे बारे चानलेज लेना चान्दे हो, तुसी साड़े ओफिस नो कंटेक्ट कर सकते हो, अपॉइंट्मेंट बना के गल कर सकते हो, साड़ा ओ कर थे विए, तुसा